नेताजी सुभाष चंद्र बोस और उनकी आज़ाद हिंद सेना ने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। इस सेना ने अंग्रेजों में दहशत पैदा कर दी थी, लेकिन दुर्भाग्य से यह इतिहास पाठ्य पुस्तक में प्रस्तुत नहीं किया गया है। मेयर दयाशंकर तिवारी ने कहा कि युवा पीढ़ी के लिए यह प्रेरक इतिहास सभी को जानना चाहिए। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती के अवसर पर रविवार को nagpur के नेताजी चौक पर मेयर दयाशंकर तिवारी ने नेताजी के भित्ति चित्र का उद्घाटन किया। इस अवसर पर वे बोल रहे थे। इस अवसर पर महापौर दयाशंकर तिवारी, मध्य nagpur के विधायक विकास कुंभारे, पूर्व विधायक गिरीश व्यास, पार्षद अधिवक्ता संजय बाल पांडे, पार्षद सरला नायक, खादी ग्रामोद्योग केंद्रीय समिति के सदस्य जयप्रकाश गुप्ता, ब्रजभूषण शुक्ला, विनायक देहंकर आदि उपस्थित थे। आगे बोलते हुए मेयर दयाशंकर तिवारी ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस के जीवन की कई घटनाओं पर प्रकाश डाला। उन्होंने इस बात पर प्रकाश डाला कि आजाद हिंद सेना का गठन कैसे हुआ, नेताजी ने इसके लिए क्या किया, लोगों ने उसकी कैसे मदद की। महापौर ने nagpur के साथ नेताजी के संबंधों, हाथियों पर उनके भाषण और यात्रा के दौरान nagpur के लोगों से अच्छी हिंदी सीखने के उनके वादे को भी याद किया। जिस वर्ग में भित्ति चित्र बनाया गया उसे नेताजी चौक कहा जाता है, हालांकि इसे सेवा सदन चौक के नाम से जाना जाता है। उन्होंने क्षेत्र के व्यापारियों से दुकान के चिन्हों और दस्तावेजों में नेताजी चौक का उल्लेख करने की अपील की ताकि चौक का नाम आधिकारिक तौर पर नेताजी के नाम पर रखा जा सके। विधायक विकास कुंभारे और पूर्व विधायक गिरीश व्यास ने भी नेताजी की जीवनी पर प्रकाश डाला। इससे पहले गणमान्य व्यक्तियों ने नेताजी की सैन्य पोशाक में एक भित्ति चित्र का अनावरण किया। इस कार्यक्रम में अनूप गोमासे, अजय गोवर, उमेश वारजुकर और स्थानीय लोग शामिल हुए। कार्यक्रम का आयोजन corona नियम के तहत किया गया था। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पान से BCN news nagpur।